नमस्कार किसान साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप बहुत बढ़िया होंगे। किसान साथियों, हम अपने खेत के अंदर मिर्च की खेती करते हैं, गुलाब की खेती करते हैं, टिंडे की खेती करते हैं। इसके साथ साथ हम अपने खेत के अंदर खीरा लगा रखा है। इसके साथ ही हमने यहाँ कुकुरबिटेसी में तरबूज लगा रखा है, खरबूजा लगा रखा है। परंतु इन खेती में हमें एक सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि इनके अंदर जो फर्टिलाइज़र देना होता है, जो एन पी के खाद होता है, उन्नीस उन्नीस हो चाहे बारह इकसठ जीरो हो, तेरह जीरो पैंतालीस हो, या फिर अन्य कोई भी टॉनिक जिसमें सागरिका आती है, या फिर कोई उमिक एसिड जो हमें जड़ों में चलाना होता है, उसके लिए हमारे इस पास एक बहुत बड़ी समस्या आती है कि हम किस माध्यम से चला सकते हैं। तो पहला पॉइंट आता था हमारे पास ये वेंचुरी सिस्टम, आप देख सकते हैं इसके अंदर हमारे पास किसान साथियों ये वेंचुरी सिस्टम है जो काफ़ी महंगा भी आता है, परंतु इसमें एक काफ़ी बड़ी समस्या है। जब इसको ऑन करते हैं, जब इसके माध्यम से अपन खाद डालते हैं तो इसके अंदर प्रेशर बढ़ जाता है। जब प्रेशर बढ़ता है तो अपना जो पंप होता है, जो समर्सिबल पंप होता है, जो पानी उठाने का काम करता है कुएँ से, तो उसके अंदर कुछ नुकसान होते हैं या फिर अपने जो पाइपलाइन है वो फटने का अपने पास डर रहता है। तो इससे हम काफ़ी परेशान भी हो चुके थे कि भाई कई बार हमारा जो पंप है वो भी लीक हो जाता है, कई बार हमारे जो पाइप हैं वो फट जाते हैं प्रेशर से। तो इससे बचने के लिए हमने एक जुगाड़ बनाया है, जो जुगाड़ आप देख सकते हैं हमारे पास। हमारा जो बैटरी स्प्रे पंप होता है, आप देख सकते हैं मेरे सामने है। इस पंप के माध्यम से हम अपने जो भी फर्टिलाइज़र है जो अपने को जड़ों के अंदर चलाना, वो सारे के सारे कीटनाशक, सारे के सारे एनपीके या सारे के सारे टॉनिक हम इस जुगाड़ के माध्यम से चलाते हैं। तो ये जुगाड़ देख सकते हैं आप। अब आज इस जुगाड़ के बारे में अपन बात करेंगे कि एक जुगाड़ किस प्रकार से काम करता है। आप देख सकते हैं मेरे पास ये जुगाड़ है। इस जुगाड़ का हमने क्या किया है, ये इसमें आप देख सकते हैं हमने इसमें क्या किया है, हमने इसके अंदर ऊपर की जो नोजल है वो निकाल दी है चूड़ी से खोलकर। अब इसमें देख सकते हैं अपने पास क्या क्या है, एक तो पाइप है और ये क्लिप है जिसमें चूड़ियाँ लगी हुई है, तो आप देख सकते हैं। तो हमने इसमें क्या किया है, ये जो मेन लाइन से जब ड्रिप लाइन फटती है तो उसके लिए एक नोजल लगी होती है जो आप देख सकते हैं इस प्रकार से, और इस ये ऑन या ऑफ हो सकती है। तो इसी प्रकार की जो नोजल है वो हमने मेन पाइपलाइन में लगा दी है। ये जो देख सकते हैं, ये हमारे पास एक एक्स्ट्रा भी है। अगर ये आपके पास उपलब्ध नहीं है तो ये मार्केट में दो या तीन रुपए में मिल जाती है। इसको साइड में रख देते हैं। तो अब क्या करना है, अब अपने को जो ए, इस बैटरी स्प्रे पंप की जो पाइपलाइन है उसको इस मेन पाइपलाइन की क्लिप में ऐड कर देना, थोड़ा टाइटली करना है। फिर उसके बाद इस प्रकार की जो क्लिप है उसको थोड़ा टाइट कर देना है।
ये अपना वेंचुरी सिस्टम तैयार हो गया है। अब देख सकते हैं किसान साथियों, आप देख सकते हैं ये हमारा बैटरी स्प्रे पंप है, इसके अंदर अपना एनपीके खाद है और ये खाद हम अपनी मिर्च और टिंडे की फसल में चलाने वाले हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा ध्यान रखने की बात यह है कि आप ये जो नोजल है वो वहीं लगाएँ जिसके आगे अपने को यहाँ से पानी की दिशा इधर है और इसके आगे अपने को पानी देना है, उसके अंदर अपने को खाद चलानी है। तो अब इसमें क्या करेंगे, फर्स्टली हम इस नोजल को ऑन करेंगे। नोजल को ऑन कर दिया, एक बार आप देख सकते हैं, मैं इसको एक बार खोलूंगा कि आप समझ जाएंगे पानी आ रहा है, इसमें कुछ नहीं आ रहा। तो अब इसको एक बार बंद कर देते हैं, वरना अपने को अपने से ये कसेगी नहीं। तो वापस इसको लॉक करते हैं और वापस इसको चला देते हैं। अब चला दिया। अब यहाँ से अपन देखेंगे, अब जो बैटरी स्प्रे पंप है इसको अपन ऑन कर देंगे। ये ऑन हो गया और सारा का सारा खाद इस पाइपलाइन से, इस मेन पाइपलाइन जा रहा है और यहाँ से ये नोजल बंद है, इसमें हमें चलाना नहीं है। ये नोजल बंद है और ये नोजल चालू है, इसमें हमें खाद देना है। आप देख सकते हैं ये आगे की दिशा में जहाँ जहाँ भी हमें खाद देना है वो इस वेंचुरी सिस्टम के माध्यम, जुगाड़ वेंचुरी सिस्टम के माध्यम से सारी जगह ये खाद पहुंच रहा है। आप देख सकते हैं इसमें कोई भारी गणित नहीं है, ये नॉर्मल सी चीज़ है, आप भी अपने घर पर बना सकते हैं और इस प्रकार के महंगे वेंचुरी सिस्टम से आप बच सकते हैं और आप जो भी दो या तीन हज़ार का भी जो अपना बैटरी स्प्रेड लाते हैं उससे काम चला सकते हैं। धन्यवाद किसान साथियों, ऐसी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।